हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और स्वागत है आपका मेरे चैनल पर, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं Graph Theory पर। और आज हम देखने वाले हैं product of graph. Product of graph को यहाँ पर कार्टेशियन प्रोडक्ट भी कहा जाता है। दोस्तों, इससे पहले हमने Set Theory में कार्टेशियन प्रोडक्ट को देखा हुआ है, तो एक बार उसको रिकॉल कर लेते हैं कि कार्टेशियन प्रोडक्ट Set Theory में हमने किस तरह से देखा था। जब हमने Set Theory में कार्टेशियन प्रोडक्ट देखा था, तब उसके अकॉर्डिंग मान लीजिए हमारे पास कोई एक सेट है ए और इसके अंदर एलिमेंट है ए बी, और दूसरा कोई सेट है बी और इसके अंदर एलिमेंट है एक्स वाई जेड, ठीक है। तब इनका कार्टेशियन प्रोडक्ट होता था तो हम ए क्रॉस बी से उसको डिनोट करते हैं। और कार्टेशियन प्रोडक्ट में क्या होता है, एक ऑर्डर्ड पेयर बनता है। ऑर्डर्ड पेयर में क्या होता है कि जो पहला एलिमेंट होता है वो पहले सेट का और दूसरा एलिमेंट दूसरे सेट का, तो इनका इसमें मल्टीप्लाई करना रहता है कुछ इस तरह से। जैसे ए है तो ए का कॉम्बिनेशन तीनों के साथ होगा, A X A Y A Z. इसी तरह फिर बी का कॉम्बिनेशन इसके साथ होगा, तब B X B Y B Z. तो ये था कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ सेट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ऑर्डर्ड पेयर हमको मिलते हैं उनमें जो पहला एलिमेंट होता है वो पहले सेट से बिलोंग करता है और जो दूसरा एलिमेंट होता है वो दूसरे सेट से बिलोंग करता है। तो ये था कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ सेट। आज हम देखने वाले हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट ग्राफ के ऊपर। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। यहाँ पर पहले डेफिनेशन देखते हैं। Let G one and G two be two simple graph. देखिए जी वन और जी टू हमारे पास सिंपल ग्राफ दिए हुए हैं। सिंपल ग्राफ का मतलब क्या है, एक ऐसे ग्राफ जिनमें ना तो कोई मल्टी या पैरेलल एज हो और ना ही कोई लूप हो, ठीक है। तो वह हमारा सिंपल ग्राफ होता है। The Cartesian product of G one and G two denoted by G one cross G two. Graph का प्रोडक्ट अगर यदि हम निकालते हैं तो उसको जी वन क्रॉस जी टू से रिप्रेजेंट करेंगे। इज द सिंपल ग्राफ. ये भी किस तरह का होगा, सिंपल ग्राफ ही होगा, मतलब जो इनका रिजल्ट आएगा उसमें भी ना तो कोई सेल्फ लूप होगा ना ही कोई पैरेलल एज होगी। With vertex set vertex G one cross vertex G two in which any two vertices U one V one and U two V two are adjacent. देखिए आपके पास एक ग्राफ है जी वन, दूसरा ग्राफ है जी टू, इनका आपको क्या निकालना है, कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालना है। कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालेंगे तो वो भी क्या होगा, सिंपल ग्राफ होगा। इसका मतलब उसमें भी वर्टेक्स होंगे और उसमें भी edges होंगी। वर्टेक्स किस तरह से मिलेंगे, दोनों ग्राफ के जो वर्टेक्स है उनका हमको करना है कार्टेशियन प्रोडक्ट, इस तरह से हमको मिलेगा vertex सेट। और जब edges की बात आएगी तो edges के लिए हमको देखना पड़ेगा यदि दो वर्टेक्स हैं तो उनके साथ ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, तभी हम उनके बीच में एज बनाएंगे।
तो कंडीशन क्या कहती है, मान लीजिए हमारे पास दो vertex इस तरह से मिल रहे हैं जी वन क्रॉस जी टू में, तो उनके बीच में हमको एज बनाना है, तो कब बनाएंगे, यदि U one equal to U two, ठीक है, पहला जो कंपोनेंट है यदि वो बराबर होता है और जो दूसरा कंपोनेंट है वो एडजेसेंट होना चाहिए। क्या लिखा हुआ है, U one equal to U two and V one V two belongs to edge of G two, that means V one adjacent होना चाहिए वी टू के, और या तो ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई हो या फिर सेकंड वाली। सेकंड में क्या है, V one equal to V two, मतलब सेकंड कंपोनेंट यदि बराबर है तब U one U two belongs to E G one, that means U one adjacent U two. ठीक, कहने का मतलब यदि पहला कंपोनेंट बराबर हो रहा है तो दूसरा एडजेसेंट होना चाहिए, और यदि दूसरा कंपोनेंट बराबर हो रहा है तो पहला एडजेसेंट होना चाहिए, तभी हम इन दो vertex के बीच में एज बना पाएंगे। यहाँ पर जो हमने graph लिए हैं, मान लीजिए जी वन है तो जी वन का जो vertex सेट है उसको हम मान लेते हैं कि उसमें you one, you to और यू एन तक है, और इसी तरह vertex of G two, V one, V two और वी एन है। तो जितना भी यू जहाँ हमने लिखा हुआ है वो पहले सेट से बिलोंग कर रहा है, और जो वी वाले हैं वो सेकंड graph से बिलोंग कर रहे हैं। इनको एग्जाम्पल में और समझेंगे कि किस तरह से graph का प्रोडक्ट निकाला जाता है। उससे पहले कुछ पॉइंट्स हैं जिनको आपको ध्यान देना है। If cardinality of vertex of G one, मान लीजिए n1 है, इसी तरह cardinality of vertex of G two मान लीजिए n2 है, edges of G one M one, edges of G two M two, then number of vertex, number of vertex किस तरह से निकलेंगे, n one multiply n two से निकलेगा, और number of edges, number of edges निकलेंगी n one multiply with M two plus M two multiply with N one. Okay, अब देखते हैं इसके लिए एक एग्जाम्पल। मान लीजिए हमारे पास जो पहला graph दिया हुआ है कुछ इस तरह से है, यहाँ पे ए vertex है और यहाँ पे बी vertex है। ये graph है हमारा जी वन और एक और graph दिया हुआ है जी टू, यहाँ vertex है एक्स वाई जेड, ठीक है। अब यदि हम इनका प्रोडक्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहला तो देखते हैं कि vertex of जी वन क्या क्या है। तो ये हमको दिया हुआ है A B. Vertex of G two अगर देखें तो यहाँ दिए हुए हैं एक्स वाई जेड, ठीक है। तो vertex सेट के लिए हमको क्या निकालना है, इन दोनों का Cartesian product निकालना है। तो ये निकलेगा vertex of G one cross vertex of G two. क्या आएगा, ए का कॉम्बिनेशन इन सब के साथ, A X A Y A Z, फिर बी का कॉम्बिनेशन सबके साथ B X B Y B Z, ठीक है। एंड नंबर ऑफ vertex और नंबर ऑफ edges देखते हैं कितना निकलता है। तो इसके लिए हम क्या निकाल लेते हैं, cardinality of vertex of G one कितना है two, vertex of G two कितने हैं three, edges of G one कितना दिया हुआ है, एक ही एज है, और edges of जी टू कितना दिया हुआ है, दो एज है, है ना। Then number of vertex देखें तो नंबर ऑफ vertex में क्या था, N one into N two, दोनों का मल्टीप्लाई करना है, थ्री इंटू टू सिक्स हो जाएगा। Number of edges, number of edges का मतलब क्या था, N one multiply M two, तो two into two four plus one into three कितना आएगा, सेवन, ठीक है। तो सिक्स vertex होंगे और सेवन edges होंगी। अब किस तरह होंगी उसके लिए हम बनाते हैं graph, ठीक। अब graph बनाते हैं तो आप देख रहे हैं यहाँ पे vertex हमारे पास ये हैं, कितने vertex हैं, one two three four five six. इनको ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। ये है A X A Y A Z B X B Y B Z. अब इस graph में जो edges बनेगी किस बेस पे बनेगी, पहली कंडीशन हमारी क्या थी, you one equal to यदि you to होता है तब we one और बी टू एडजेसेंट होने चाहिए, है ना, और या फिर बी वन और बी टू बराबर होता है तब यू वन और you to adjacent होना चाहिए। ये कंडीशन थी हमारी। तो देखिए सबसे पहले देखते हैं U one equal to U two कहाँ कहाँ है, मीन्स पहला कंपोनेंट बराबर कहाँ कहाँ है। तो यदि हम इससे कोई ए ड्रॉ करना चाहते हैं तो हमको क्या देखना पड़ेगा, ए कहाँ कहाँ पर है। तो ए यहाँ पर है, ए यहाँ पर है और ए यहाँ पर है। इनके बीच में क्या था, एंड, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ भी ए जा सकती है, यहाँ से यहाँ भी जा सकती है, लेकिन बी वन और बी टू का एडजेसेंट होना ज़रूरी है। तो एक्स और वाई एडजेसेंट है क्या, एक्स और वाई एडजेसेंट है। तो देखिए यहाँ पे ए और ए पहला कंपोनेंट बराबर है और एक्स और वाई एडजेसेंट है, इसलिए ये एज यहाँ से यहाँ आ जाएगी। यदि हम यहाँ से यहाँ एज ड्रॉ करना चाहें तो हो सकती है क्या, ए और ए पहला कंपोनेंट बराबर है लेकिन एक्स से जेड एडजेसेंट नहीं है, इसलिए यहाँ से यहाँ पर एज नहीं आएगी। नीचे देखते हैं ए से बी, है ना। तो देखिए अब यहाँ पे सेकंड कंपोनेंट बराबर है, सेकंड कंपोनेंट भी बराबर हो सकता है, लेकिन उसके साथ क्या होना चाहिए, जो पहला कंपोनेंट है वो एडजेसेंट होना चाहिए। तो यहाँ पे एक्स और एक्स बराबर है और ए से बी एडजेसेंट है पहले ग्राफ में, तो यहाँ पर भी एज ड्रॉ हो जाएगी। अब यहाँ से और कहाँ जा सकते हैं, देखिए अब यहाँ पे ए एक्स से बी वाई जा सकते हैं क्या, नहीं, क्योंकि ना तो यहाँ पे पहला कंपोनेंट बराबर है और ना ही दूसरा बराबर है। इसी तरह ए एक्स से बी जेड जा सकते हैं क्या, यहाँ पर भी नहीं, क्योंकि ना तो पहला कंपोनेंट बराबर है और ना ही दूसरा बराबर है, ठीक है। तो इन दो में से एक कंडीशन का ट्रू होना ज़रूरी है। अब यहाँ से हो गया, अब देखते हैं ए वाई से। ए वाई से देखते हैं तो ए एक्स तो ऑलरेडी हो चुका है। अब पहला कंपोनेंट कहाँ बराबर दिख रहा है आपको, यहाँ पर ए और ए बराबर है और सेकंड कंपोनेंट वाई से जेड एडजेसेंट है, वाई से जेड एडजेसेंट है, तो यहाँ पर एज बन जाएगी। अब देखते हैं ए से वाई और बी एक्स। देखिए अब यहाँ पे ए से बी बराबर नहीं है और वाई से एक्स भी बराबर नहीं है। यदि बराबर होते हैं तब हम सेकंड वाला चेक करते हैं कि वो एडजेसेंट है कि नहीं है, तो यहाँ पे तो कोई बराबर ही नहीं है। अब देखते हैं यहाँ पर, तो देखिए सेकंड कंपोनेंट आपको बराबर मिल रहा है वाई वाई और ए से बी एडजेसेंट है, ठीक है, तो यहाँ पर एज बन जाएगी। इधर देखते हैं तो ए और बी बराबर नहीं है और ना ही वाई और जेड बराबर है, ठीक है। ए से जेड देखते हैं, अब देखिए ए और जेड है, ए और जेड का यहाँ नीचे देखते हैं तो जेड और जेड बराबर है, means B one equal to B two मिल रहा है और ए से बी एडजेसेंट है, ए से बी एडजेसेंट है, तो यहाँ पर एज आ जाएगी, ठीक है। अब ये ऊपर के हो गए। अब बी एक्स देखते हैं, बी एक्स से ए एक्स तो ऑलरेडी बन चुकी है, बी एक्स से ए वाई तो बनेगा नहीं क्योंकि बी और ए बराबर नहीं है और एक्स और वाई बराबर नहीं, दोनों में से एक भी कंपोनेंट बराबर नहीं है। बी एक्स से बी वाई बनेगा क्या, देखिए बी और बी बराबर है, मतलब U one equal to U two मिल रहा है और एक्स और वाई एडजेसेंट है, ठीक है, ग्राफ में आप देख सकते हैं, तो यहाँ से यहाँ एज बन गया।
बी वाई, बी वाई से कहाँ कहाँ एज बनेगा, देखिए बी और बी बराबर है, वाई और जेड एक्स एडजेसेंट है, तो यहाँ पर बन गया, ठीक। इसके अलावा आप और कहीं देख सकते हैं, और भी कहीं अब एज नहीं बनेगी। तो सिंपल है, आपके पास जो भी vertex मिले हैं उन vertex को आप ध्यान से देखिए। यदि पहला कंपोनेंट बराबर है तो दूसरे का एडजेसेंट होना ज़रूरी है, और यदि दूसरा कंपोनेंट बराबर है तो पहले का एडजेसेंट होना ज़रूरी है। तो यदि ऐसे vertex आपको मिलते हैं तो उनके बीच में आप एज ड्रॉ कर दीजिए। तो ये कहलाएगा आपका Cartesian product of graph G one cross G two. Vertex यहाँ पे कितने हैं, one two three four five six, okay. Number of edges देख लेते हैं, one two three four five six seven, ठीक। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हमने देखा है product of graphs या फिर इसी को हम बोलते हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट। यदि आपको आज का वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.